3 मार्च को उत्तर प्रदेश में सियासी तपिश बढ़ने वाली है, क्योंकि 3 तारीख को राजधानी Lucknow की मोहनलालगंज लोकसभा सीट पर इस गुड़ौरा गांव में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव आने वाले हैं। ये कार्यक्रम स्थल आप देखिए, इसी जगह पर मोहन यादव आने वाले हैं और यहीं पर एक बड़ा कार्यक्रम यादव महाकुंभ के नाम पर होने जा रहा है। इस कार्यक्रम के क्या मायने हैं और इस कार्यक्रम को जो लोग करा रहे हैं, जो लोग इसके आयोजक हैं, वो क्या इसके मायने निकालते हैं, उससे इतर जो यहाँ के लोग हैं, जो यहाँ के आम नागरिक हैं, वो क्या समझते हैं इस कार्यक्रम के मायने को, उनसे हम सीधे बातचीत करेंगे और लोगों के बीच में जाएंगे। यहाँ इस गांव के लोग मेरे साथ मौजूद हैं। आप देखिए एक बड़ी संख्या में लोगों का हुजूम है यहाँ पर। बस अपना नाम बताइएगा।
सुनील यादव।
सुनील भाई, यहीं के रहने वाले हैं? 3 तारीख का जो कार्यक्रम है, चूंकि ये लोकसभा जो है यादव बाहुल्य लोकसभा के तौर पर है और मोहन यादव जो कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वो आ रहे हैं, क्या मैसेज आप देखते हैं उनके आने से, क्या माहौल बनने वाला है, क्या माहौल बिगड़ने वाला है, कैसे देखते हैं आप?
माहौल बहुत बढ़िया बनेगा उनके आने से, काफ़ी अच्छा फर्क पड़ेगा यहाँ पे जो है।
आप बताइए।
माहौल सही।
माहौल सही है। आपका शुभ नाम?
संजय यादव, यहीं के रहने वाले हैं जी।
संजय यादव, यहीं के रहने वाले हैं। ये बताइए यादव जी, akhilesh yadav से ऐसी क्या नाराजगी थी कि एक अलग कार्यक्रम भाजपा का करा के और यहाँ पे एक अलग माहौल बनाने की कोशिश आप लोग कर रहे हैं?
हम लोग कोशिश नहीं कर रहे हैं, हम लोग अपने समाज को एकजुट कर रहे हैं। जो पूरे प्रदेश से हमारे समाज के लोग यहाँ आएंगे, 1 लाख के ऊपर हमारे यहाँ भीड़ होने वाली है। और akhilesh yadav ने यादवों का कल्याण किया है सिर्फ पश्चिम के, ना कि अवध के, ना कि पूरब के। आप भी जान रहे हैं कि अवध के यादवों के ऊपर इन्होंने कितनी कार्रवाई की। सीतापुर के रामगोपाल यादव जी जो थे, रामपाल यादव जी, हाँ, उनका यहाँ मकान तोड़ा गया, उनका वहाँ होटल तोड़ा गया।
रामपाल यादव जी।
अगर यही यादव पश्चिम का होता तो आप भी जान रहे हैं कि उसके ऊपर कोई कार्रवाई ना होती। और यहाँ के यादवों के ऊपर सिर्फ ये है कि एक यादव समाज को ठगने का ये काम करते हैं कि इधर के यादवों का, बाकी इधर के यादवों से इनको कोई मतलब नहीं है।
तो क्या जब akhilesh yadav की सरकार रही, क्या जब नेताजी मुलायम सिंह यादव की सरकार रही, तो क्या जो यहाँ का यादव है वो क्या अपने आप को ठगा महसूस करता है?
बहुत ठगा हुआ महसूस किया यहाँ का यादव, बहुत ठगा हुआ महसूस किया। यहाँ के यादवों का कुछ भी नहीं हुआ, किसी घर में सरकारी नौकरी नहीं है इनके माध्यम से। आप इटावा, सैफई और पश्चिम में आप कहीं भी चले जाइए, हर घर में नौकरी है, हर घर में सरकारी सुविधाएं दी गई थी और यहाँ के यादवों का कुछ नहीं हुआ। इसलिए हम लोगों ने कोशिश की है एक लकीर खींच देंगे इनके लिए कि यहाँ के यादवों के लिए आप नहीं तो यहाँ के यादव आपके लिए नहीं।
तो इस बार यादव किधर का मन बना रहा है, फिर किधर करवट बैठाएगा?
जो हमारे समाज के लिए खड़ा होगा, जो हमारे समाज के लिए करेगा, हम उसके लिए करें। आप ऐसे सोचिए, मोहन यादव जी ऐसे यहाँ आ रहे हैं, अगर यही गवर्नमेंट इनकी होती, राष्ट्रीय पार्टी होती या दूसरी जगह मुख्यमंत्री बनाना होता, तो ये क्या किसी अदर यादव को बनाते अपने परिवार को छोड़ के?
आज भाजपा ने अगर बनाया है तो वो ये नहीं देख के बनाया कि किसी परिवारवाद से या किसी परिवार के या किसी का, एक जो सबसे पीछे पायदान पे बैठे हुए विधायक को मुख्यमंत्री बना दिया।
तो उससे कहीं ना कहीं खुशी है मन में।
बहुत खुशी है, बहुत अच्छा है।
आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम शैलेश चंद्र यादव है। मैं चंदौली से हूँ।
कहाँ के रहने वाले हैं? चंदौली से आए हैं, तो इसी कार्यक्रम के लिए?
जी बिल्कुल, कार्यक्रम के यादव
महाकुंभ का जो कार्यक्रम है।
कार्यक्रम है उसमें हम लोग सम्मिलित होने आए हैं। हम लोग 2 दिन पहले यहाँ।
तो क्या कह के बुलाया गया आप लोग को, मतलब वहां से आमंत्रित किया गया इस कार्यक्रम के लिए, क्या कहा गया है कि अब यादवों का प्रतिनिधित्व कौन करने जा रहा है?
यादव जहाँ हम लोग को सम्मान मिलेगा हम वहाँ रहेंगे। हम लोग को तो अखिलेश सरकार में केवल ठगा गया है। ये अभी मैं चंदौली की बात करता हूँ तो जैसे एक है हमारे उस समय जब सरकार थी यादवों की, अखिलेश जी की सरकार थी, तो एक मलोखर है हम लोग के यहाँ चंदौली में, वहाँ मुसलमानों और यादवों के बीच झगड़ा हो गया और मार भी खाए यादव, हत्या भी यादव की हुई और उसके बाद जेल भी यादव गए और उनके पे आज भी मुकदमा चल रहा है। तो हम तो ठगे जा रहे थे केवल नाम पे उनके कि यादव है, उसके बाद हमारे पे ही मुकदमा। मुसलमानों से कहीं भी बता दीजिए, मऊ रहा हो चाहे यहाँ चंदौली में, कहीं भी यादव मुसलमान जब झगड़ा होता तो यादव पे मुकदमा।
तो मोहन यादव से उम्मीद है?
बिल्कुल उम्मीद है।
कैसे?
हमको लग रहा है कि हम यहाँ जहाँ है वहाँ परिवार से नहीं, परिवार के बीच नहीं होगा। यहाँ आपकी काबिलियत, आप सही काम करने वाले सही कार्यकर्ता है तो आपको सही जगह मिलेगी। इसलिए।
अपना नाम बताइए भाई साहब।
जी, मेरा शुभ नाम पड़ेगा रामदयाल यादव फरिंको।
कहाँ से रहने वाले?
मैं जनपद चंदौली का रहने वाला हूँ।
अच्छा, आप भी चंदौली से आए हैं।
जी जी बिल्कुल, हमारे ज़िले से लगभग लगभग 200 लोग आ भी रहे हैं। जी जी बिल्कुल, इसी कार्यक्रम के लिए।
अच्छा, इसी कार्यक्रम के लिए।
और मैं इस कार्यक्रम में आए सभी यादव समाज को आभार प्रकट करूंगा और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपने बड़े भाई जो अब इस कार्यक्रम के आयोजक हैं आदरणीय मनीष यादव जी, कि एक ऐसी हुंकार उन्होंने भरा है कि पूरे देश के यादवों को, जिनको जाति के नाम से सिर्फ ठगा गया और उनके नाम से राजनीतिक रोटी सेकी गई, उसकी विपक्ष देश के हित में, राष्ट्र के हित में और जो हमारा हिंदू सनातन है उसके पक्ष में जो आज महाकुंभ का आयोजन किया गया है, मैं इसके लिए इस ग्राम सभा के सभी लोगों को और ख़ास तौर से मनीष भैया को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा।
तो ये बताइए, जिस तरीके से akhilesh yadav या समाजवादी पार्टी ये मानती है कि यादव उनके साथ है, यादव एकजुट है, तो वो इस तरीके से इस कार्यक्रम से आप लोग की मनोभाव से तो क्या वो यादव बिखरता हुआ नजर?
देखिए, एक चीज़ तो स्पष्ट है और ये बात स्पष्ट ये है कि इस कार्यक्रम से, जो कार्यक्रम इस यादव महाकुंभ का नाम दिया गया है, जो कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मध्य प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के सटे राज्य मध्य प्रदेश से माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव जी को जो मुख्य अतिथि बनाया गया है, इस कार्यक्रम से ये तो स्पष्ट हो गया है कि देश की राजनीति चाहे प्रदेश की हो चाहे देश की हो, ये करवट लेनी जा रही है और यह कार्यक्रम माननीय akhilesh yadav जी को पच नहीं रहा है। नहीं तो अभी आपको एक चीज बता दूं कि पूर्व में अभी एक हफ्ता या 10 दिन पहले माननीय akhilesh yadav जी का एक बयान चला था मोहन यादव जी की विपक्ष में, जब माननीय मोहन यादव जी का उत्तर प्रदेश के लोकसभा आजमगढ़ में इनका दौरा हुआ था, तो उन्होंने कहा था कि मोहन यादव जी अपनी लिखी बातों को नहीं बोलते हैं बल्कि किसी के लिखी हुई बातों को बोलते हैं। तो मेरा मानना है कि akhilesh yadav जी पूरे प्रदेश में नहीं बल्कि देश में दूसरा यादव उत्पन्न नहीं होना देख रहे हैं, जो राजनीतिक समीकरण में ऊंचा जाए। और मैं एक चीज उनको एक छोटा सा सलाह देना चाहूंगा कि देश के बहुत गद्दावर नेता के वो पुत्र हैं, हमारे आदरणीय हैं, हमारे सम्मानीय हैं, लेकिन वो समाजवाद पार्टी का जो उन्होंने नाम लिखा है कि समाजवादी पार्टी, उसका नाम बदलकर परिवारवादी रख दे। आप इसको देख लीजिए, अभी पूर्व में एक लिस्ट उन्होंने लोकसभा की जारी की, उसमें अगर 15 नाम उन्होंने जारी किया तो उसमें आधा से अधिक उनके व्यक्तिगत परिवार के सदस्य थे और गठबंधन जो अभी आपको दिखाई दे रहा है वो गठबंधन से ठगबंधन है।
जी, जी।
और इस गठबंधन में सबसे ज्यादा अगर किसी का शोषण होता है तो यादव समाज का होता है।
और यादव समाज क्या शोषित है? अपना नाम बताइए पहले,
जी बिल्कुल, मेरा नाम सत्यम कुमार यादव है, मैं जनपद चंदौली का रहने वाला हूँ।
कहाँ के रहने वाले? आप भी चंदौली के हैं, तो आप भी मान रहे यादव समाज शोषित है या akhilesh yadav सरकार में?
जी बिल्कुल, यादव समाज शोषित है, इसमें कोई कहने की बात नहीं है। केवल यादव समाज और यादव के नाम पर यादवों का वोट लेना और यादवों का शोषण करना, उनके आप बताइए अगर कोई ये लोग कुछ भी किए हैं यादव समाज के लिए तो उल्टा विवाद बयान देते हैं, कभी राम मंदिर पे दे दे।
नहीं, भाजपा तो यही कहती है कि यादवों का पूरा का पूरा जो एक तरीके से विकास वो akhilesh yadav ने किया। भाजपा तो यही आरोप लगाती है कि सिर्फ एक समाज का विकास किया, आप लोग कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है।
नहीं, ये हुआ है मैनपुरी, इटावा, सैफई छोड़ के आप पूर्वांचल में चले जाइए, कितने यादवों का विकास हुआ है?
वो एक परिवार का उन्होंने किया, उन्होंने सिर्फ परिवारवाद का विकास किया।
सिर्फ परिवारवाद किया है, परिवारवाद के सिवा कुछ नहीं किया है।
आपका शुभ नाम, कहाँ के रहने वाले?
अमित यादव। ये ठीक
गनौरा के। कार्यक्रम इतना जो करा रहे हैं आप, कार्यक्रम के मायने क्या है, मतलब क्या संदेश देना चाहते हैं इस कार्यक्रम से?
जी। अब हमें लग रहा है BJP आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो एक चेहरा दिया है मध्य प्रदेश में, अब उस नेतृत्व में कुछ किया जाएगा तो आज ये 2024 चल रहा है, आने वाले 2027 तक बदलाव बहुत अच्छा होगा,
तो अब क्या बदलाव? अब तो यहाँ तो ऑलरेडी पिछली बार भी भाजपा की सरकार थी, इस बार भाजपा की सरकार, अब क्या बदलाव, मतलब आप क्या अच्छा नहीं, मतलब आप कह रहे हैं akhilesh yadav ने अच्छा नहीं किया, तो बदलाव किस सेंस में चाहते हैं आप?
बहुत और अच्छे से बदलाव होगा। बदलाव चाहते हैं हमारे समाज के जो पिछड़े हुए लोग जी, अच्छे तरह से बदलाव होगा।
तो समाज का बदलाव।
अब इस लेकर 2027 तक अच्छा बदलाव होगा।
मतलब इस सरकार में आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अपना उत्थान देख रहे हैं ऐसा?
जी बिल्कुल देखा।
मोहन यादव आएंगे, क्या उम्मीद लगा के बैठे हैं, क्या बोलेंगे ऐसा जो एक बड़ा मैसेज जाएगा, या क्या चाहते हैं आप लोग उनसे, क्या सुनना चाहते हैं?
आ रहे हैं मोहन यादव जी आ रहे हैं, अपने समाज, हम लोग अपने समाज की बात कहेंगे, उनसे जो हमको लाभ लेना होगा अपने समाज के लिए उनसे अपनी बात रखेंगे।
क्या चाहिए यादव समाज को?
यादव समाज को चाहिए और क्या, रोजगार चाहिए, नौकरी चाहिए। यादव समाज आज तक जो पिछड़ा है 20 सालों की राजनीति उत्तर प्रदेश में, आगे बढ़ेगा, यही बस चाहते हैं और क्या चाहिए।
बिल्कुल, देखिए यादव समाज की ये जो लोग हैं, ये इस वक्त मैं गनौरा गांव मौजूद हूं और यहाँ पर जो लोग मुझे मिले उसमें कुछ आयोजक थे, कुछ इस गांव के लोग थे, कुछ इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए दूसरे जनपद से आए थे और सबका ये कहना है कि akhilesh yadav की सरकार में या समाजवादी पार्टी की सरकार में जिन यादवों का विकास हुआ वो यादव पश्चिम के, वो यादव जिनका कुछ चुनिंदा जनपदों के हैं, चाहे वो इटावा हो, मैनपुरी हो, इन जनपदों के ही कुछ चुनिंदा लोगों का विकास हुआ है, कुछ लोगों का विकास हुआ है। बाकी चाहे पूर्वांचल की बात की जाए, चाहे पश्चिम की बात की जाए, उसमें अधिकतर लोगों का विकास नहीं हुआ और इसीलिए लोग एक दूसरी तरफ, दूसरी धुरी की तरफ फिलहाल देखते हुए दिखाई दे रहे हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।